आज हम बात कर रहे हैं Springer journal पे सबमिट कैसे किया जाए। हमने एक वीडियो पे बात किया था Springer journal पे ही सबमिशन का, बट वहाँ पे था एडिटोरियल मैनेजर के थ्रू कैसे सबमिट होता है। There are basically two platform as of now what I can you know मैंने जो देखा है, जो मैं सबमिट करने जाता हूँ, एक तो एडिटोरियल मैनेजर हो गया, दूसरा है Springer nature का खुद ही का platform, जो आज इस वीडियो पे हम बात करेंगे। अगर आप कोई journal सिलेक्ट किए हो अपने you know subject field के हिसाब से, एंड उस journal पे जब आप जाके सबमिट कर रहे हो, एडिटोरियल मैनेजर का इंटरफेस आ रहा है, तो आप वो वीडियो भी देख सकते हो कैसे सबमिट करना है, क्या क्या स्टेप होता है, because you want to be you know sure कि मुझे क्या होना है, क्या नहीं होना है, क्या क्या चीज़ मेरे पास पहले से रेडी रखना है। जैसे कि मैंने भी यहाँ पे एक बना लिया है एक डेमो Cover Letter, एक पेपर डेमो पेपर मेरा, मतलब आपका तो कंप्लीट पेपर होगा सबमिट करने के लिए आप जा रहे हो। एंड यहाँ पे रिव्यूअर डिटेल भी कहीं कहीं पे मांगा जाता है, वो मैंडेटरी होता है, कहीं कहीं पे ऑप्शनल भी होता है। तो यहाँ पे चलिए देखते हैं कि कैसे सबमिट करना है। बिफोर that मैं आपको रिक्वेस्ट करूँगा do subscribe you know because we are covering so many topic. And आप अगर सोच रहे हो कि पेपर कैसा लिखा जाए तो please explore paper writing playlist and continue with this video. Please hit the like icon and stay connected. तो आप देखो अभी जो इंटरफेस पे हम आए, मैं किसको क्लिक किया था, आप अगर कोई भी you know journal के होम पेज पे जा रहे हो, सबमिशन का ऑप्शन कहीं ना कहीं आपको मिल जाएगा। जैसे यहाँ पे अवेलेबल है सबमिट manuscript का, तो आपको तो पहले अपना गाइडलाइन वगैरह चेक कर लेना है। सबमिशन गाइडलाइन जो है, एथिक्स एंड डिस्क्लोजर जो मैंडेटरी डिस्क्लोजर अभी है, डिक्लेरेशन पार्ट इंक्लूड करना होता है, आपका ऑथर कंट्रीब्यूशन हो गया, एथिकल कुछ अगर रिक्वायरमेंट है इंस्टीट्यूशन से, अगर ह्यूमन कुछ इन्वॉल्व हुए हैं और any you know animal involve है आपकी स्टडी पे, तो एथिकल डिक्लेरेशन वगैरह चाहिए होता है। That you have to refer to their guideline, उसी लाइन पे आप लिख सकते हो, डिक्लेरेशन डाल सकते हो। एंड फंडिंग है एंड एक्नॉलेजमेंट करना है, वो सब करने के बाद मतलब आपका पेपर रेडी है and and you are planning to submit, तो उसके ऊपर भी हमने बात किया हुआ है। That's what I was talking about. Please आप एक्सप्लोर कीजिए वो वीडियोस वगैरह को भी। तो यहाँ पे हम सबमिट करने के लिए जा रहे हैं, तो आप देखिए ये इंटरफेस यहाँ पे आ रहा है। तो दूसरा जो मैं बता रहा था एडिटोरियल मैनेजर आता था, जहाँ पे कि आपको वहाँ पे जो दिक्कत है बेसिकली मैं आपको बताता हूँ। अगर Springer का मैं अभी सबमिट कर रहा हूँ, मेरा दो तीन पेपर रेडी है अलग अलग journal पे जहाँ पे एडिटोरियल मैनेजर है, तो वहाँ पे जो आप अकाउंट क्रिएट करो, रजिस्टर करके बना रहे हो, वहाँ पे यूजर आईडी पासवर्ड वगैरह शायद अलग अलग होगा। आप अगर एक रखना चाहो वो रख सकते हो, बट यहाँ पे क्या है, एक अगर आपने बना दिया अकाउंट Springer nature का, तो आप यहाँ पे रिसर्च स्क्वायर को भी एक्सप्लोर कर पाओगे, अपना ऑथर डैशबोर्ड को भी कर पाओगे। एंड सबमिशन अगर इस platform के थ्रू जा रहे हो, उसी ईमेल आईडी उसी पासवर्ड के थ्रू वो डायरेक्ट you know आपका लॉगिन हो जाएगा वो पर्टिकुलर journal पे। जैसे कि यहाँ पे आप देखो, हम आए हैं from this particular journal knowledge and information system, तो मैं यहाँ पे जब सबमिट करने के लिए जाऊँगा, जो मेरा earlier created you know account है उसी के थ्रू ही लॉगिन हो जाएगा। तो मैं यहाँ पे अगर मैं अपना सिलेक्ट करूँ जिसके थ्रू रजिस्टर्ड है, इसके थ्रू अगर जाऊँ तो लॉगिन हो जाएगा। बट आप क्योंकि फर्स्ट टाइम कर रहे हो तो आपको क्या करना है, उसको बताने के लिए मैं क्या करता हूँ, जो एक ईमेल आईडी मैं यूज करता हूँ जिसके थ्रू अकाउंट नहीं क्रिएट है। तो मान लो आप अपना अभी अकाउंट बना रहे हो तो आप अप, अपना ईमेल आईडी यहाँ पे डाल दो एंड कंटिन्यू कर सकते हो। दूसरा ऑप्शन क्या है, आप लॉगिन और कंटिन्यू कर सकते हो अपने गूगल अकाउंट के थ्रू, डायरेक्ट वो लॉगिन होके भी कंटिन्यू हो जाएगा, अकाउंट बन जाएगा। ऑर्किड के साथ भी कर सकते हो, ORCID integration that is much more better. मैं हमेशा बोलता हूँ कि एज ए रिसर्चर आप लोगों को ऑर्किड आईडी होना है। अभी आप अगर देखो जो पब्लिश पेपर हो रहा है वहाँ पे भी ऑर्किड आईडी ऑथर का नाम के आगे पीछे रहता है, मतलब वो लिंक होके रहता है। तो आपका पेपर पब्लिश हो गया, आपके ऑर्किड आईडी पे भी वो रिफ्लेक्ट होगा। आप कुछ रिव्यू कर रहे हो वो भी ऑर्किड आईडी में ऑटोमेटिकली you know reflect होगा। तो यहाँ पे आप फर्स्ट टाइम अगर करना चाहते हो थ्रू ईमेल आईडी, तो एक ईमेल आईडी मैं डालता हूँ जो कि रजिस्टर नहीं है। तो आप देखो यहाँ पे बता रहा है कि I already have an account using a different email address, जो कि मेरा है, मैं उसी के थ्रू ही जाऊँगा। तो यहाँ पे मैं जाऊँगा। अगर नहीं है तो आप अपना नाम, लास्ट नेम, पासवर्ड रिपीट करके एग्री करके आप डाल दो तो रजिस्टर हो जाएगा। तो यहाँ पे मैं क्या कर रहा हूँ, आपको बेसिकली ये फॉलो करना है, आपका अकाउंट रजिस्टर होगा, शायद एक एक्टिवेशन मिल जाए आपके मेल ईमेल आईडी पे, आप वो कर लो तो वो एक्टिव हो जाएगा। तो अभी मैं सिलेक्ट करता हूँ जो आईडी के थ्रू मेरा ऑलरेडी अकाउंट है एंड हम ट्राई करते हैं sort of a demo paper submission. आपका लॉगिन हो गया। तो लॉगिन होने के बाद आप देखिए जो इंटरफेस है, मतलब आपका अगर paper you know most cases पे आप सबमिट कर रहे होगे रिसर्च और रिव्यू, अगर ब्रीफ रिपोर्ट है and if you are thinking to do that, आप उसी के साथ जा सकते हो। और रिसर्च और रिव्यू में जाते हैं तो अभी मैं रिसर्च सिलेक्ट करता हूँ एंड स्टार्ट सबमिशन करता हूँ। जब आप करोगे वहाँ पे भी ऑथर गाइडलाइन था, वहाँ पे भी आप जाके देख सकते हो। तो यहाँ पे आपके पास ऑप्शन है, आप देखो अभी एक तो यहाँ पे अपलोड करेंगे फाइल, फिर डिटेल है, ऑथर है, डिक्लेरेशन एंड रिव्यू है, उसके बाद सबमिट होगा। और एक चीज़ जो डिफरेंस है एडिटोरियल मैनेजर पे, वो भी आप side by side you know दिमाग पे रख सकते हो, जहाँ पे कि पीडीएफ एक जनरेट होता है, आप प्रूफ रीड करते हो एंड सबमिट करते हो। यहाँ पे वो केस नहीं है, वो भी देखेंगे। तो मैं यहाँ पे एक अपलोड कर लेता हूँ जो मेरा डेमो पेपर है। डेमो पेपर मैंने अपलोड कर दिया है। डेमो पेपर क्या है अगर आपको देखना है, जस्ट मैंने एक टेम्पलेट यहाँ पे रखा है, सो एज टू you know नाम ऐसा कुछ रख के first author second author and एक यू नो एक टेम्पलेट ही रख दिया है। तो एक डेमो पेपर है। Cover Letter क्या होता है, Cover Letter पे आप एडिटर को लिखोगे कि आपका जो रिसर्च पेपर है एंटाइटल जो है, आप वो जर्नल पे सबमिट कर रहे हो एंड वो स्टडी बेसिकली की कंट्रीब्यूशन क्या है थोड़ा हाईलाइट करके एंड आप डिक्लेयर करोगे कि there is no conflict of interest, कि वो पेपर कहीं पे सबमिट नहीं हुआ है, ऑल that, एंड आप फिर अपना नाम you know, uh, करके सबमिट कर सकते हो। एंड फ्यू केसेस जहाँ पे कि आपका प्रीप्रिंट कहीं पे अवेलेबल है, लेट्स से रिसर्च स्क्वायर पे है और सम अदर platform पे प्रीप्रिंट आपने कभी पब्लिश कर लिया था, तो आपको ओरे होने का कुछ ज़रूरत नहीं है, वो भी आप Cover Letter पे मेंशन करो, क्योंकि preprint as a publication journal count नहीं करते हैं एंड they know कि वो ऑथर का राइट है, प्रीप्रिंट पे वो डाल सकते हैं एंड आप यहाँ पे उसको मेंशन कर सकते हो। जब आपका पेपर पब्लिश हो रहा है आप अपना प्रीप्रिंट वर्जन भी चेंज बाद में कर सकते हो। तो यहाँ पे वो सब आप Cover Letter पे रखना होता है एंड कहीं कहीं पे टाइटल लेटर भी होता है, जैसे कि double blind preview no review पे जब अगर जाता है तो वहाँ पे ऑथर को अपना आइडेंटिटी हटाना होता है, मतलब पेपर पे नहीं रहेगा। तो आपका जो Title Page एक बनेगा जहाँ पे कि आपका title, author name, abstract, then declaration अगर कुछ है जहाँ पे नाम वगैरह है, ऑथर कंट्रीब्यूशन, वो सब रहेगा, वो Title Page हो गया। Then मेन मैन्युस्क्रिप्ट जो हम यहाँ पे बात करें, जो यहाँ पे अपलोड हो रहा है, अगर डबल ब्लाइंड पीयर रिव्यू पे है तो वहाँ पे आपका टाइटल आ गया, नाम हट जाएगा, एब्स्ट्रैक्ट रहेगा, कीवर्ड रहेगा, बाकी सब रहेगा। और जहाँ पे फुट हेडर फुटर कहीं पे अगर नाम वगैरह कुछ भी है ऑथर का तो सब हटाना होता है। तो डबल ब्लाइंड पीयर रिव्यू पे होता है, वो बेसिकली platform पे बता देगा कि आप वहाँ पे डबल ब्लाइंड पीयर रिव्यू है कि सिंगल ब्लाइंड है, उस हिसाब से आप कर सकते हो। यहाँ पे ऐसा मेंशन नहीं है तो मैं यहाँ पे कर रहा हूँ, कोई कोई जर्नल पे होगा तो आपको केयरफुल होना है, नहीं तो फिर वो डेस्क रिजेक्ट और आपको रीसबमिशन के लिए शायद रिक्वेस्ट आए। अब देखो टेबल फिगर आप अगर अपने पेपर पे नहीं रखे हो तो एडिशनल फाइल आप अपलोड कर सकते हो। मैं अपने केस पे क्या करता हूँ, टेबल फिगर उसी पेपर के अंदर ही रखता हूँ, तो मैं एडिशनल फाइल अपलोड नहीं करता हूँ, but it is up to you, अगर आप अलग-अलग उसको अपलोड करना चाहते हो। एंड रिलेटेड फाइल जैसे कि कुछ you know optional file, code वगैरह हो गया कि यानी video that you have made you know to showcase जो एक्सपेरिमेंटेशन हुआ है, all that also you can able to upload in additional file. तो होने के बाद आपको नेक्स्ट करना है आपका। फिर देखो कलेक्शन यहाँ पे एक ऑप्शनल है। कलेक्शन मतलब अगर कुछ स्पेशल इशू पे आप टारगेट कर रहे हो और कुछ इनविटेशन पहले था, जैसे कि यहाँ पे एक ऑप्शन पे दिखा रहा है कलेक्शन पे, तो एज सच नहीं है तो ये सिलेक्ट नहीं करना है। That you have to be careful, you know randomly आप अगर कलेक्शन कोई सिलेक्ट कर लो जहाँ पे कि it mean to be you know some invitation जो आपके पास नहीं आया था, तो फिर वो गलत होगा। तो टाइटल यहाँ पे आपको सिलेक्ट करना है, एब्स्ट्रैक्ट यहाँ पे डालना होगा, तो मैं आप एब्स्ट्रैक्ट कुछ डाल देता हूँ just to complete all the step, you know abstract जो भी होगा आप अपना डाल दीजिएगा वहाँ पे। और कभी-कभी वो जो आप कंप्लीट पेपर अपलोड करोगे यू नो सीक्वेंस पे होगा, वो ऑटोमेटिक कोई कोई पेज पे वो ले लेता। यहाँ पे Cover Letter अपलोड करने के लिए बोल रहा है, तो हम एक Cover Letter जो है उसको भी अपलोड कर लेते हैं। तो ये पार्ट आई गेस हो गया। अब देखो अगर नहीं हुआ होगा तो फिर वो इंडिकेशन आएगा कि वो कंप्लीट करो। तो अभी आप देखो आपका यहाँ पे ऑथर डिटेल यहाँ पे ऐड हो जाएगा। बेसिकली ये platform बहुत इजी है, क्योंकि मैं अपने डेमो पेपर पे सही से नहीं रखा हूँ, फर्स्ट नेम लास्ट नेम वो सब हिसाब से रखा हूँ, इसलिए वो नहीं लिया है, और एल्स वो ले लेता है, यहाँ पे सब कुछ आ जाता है। तो यहाँ पे इंस्टीट्यूशन नेम वगैरह वो सब आपको रखना होगा, आपको यहाँ पे सिलेक्ट करना होगा और कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर करना है। एक हम कर लेते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पे सिक्किम मणिपाल कर देता हूँ, मैं सिक्किम मणिपाल यूनिवर्सिटी कर देता हूँ, वो ले लिया। आप देखो वो ऐड हो गया इंस्टीट्यूशन पे। And funding that that is optional. तो यहाँ पे अगर कोई फंडर है, जैसे कि आप एपीसी ओपन एसेस में जाना चाहते हो तो वो आपको ऐड करना है, और एल्स इसको छोड़ देना है, नहीं करना है। ऑथर इन्फॉर्मेशन आपका यहाँ पे नाम यहाँ पे डाल देना है, मैं अपना नाम डाल देता हूँ, so as it will I think, नहीं तो कंप्लीट नहीं होगा। ये हो गया। एंड यहाँ पे ड्रॉप डाउन पे प्राइमरी एफिलिएशन मैं यहाँ पे डाल देता हूँ। अगर आपका एडिशनल ऑथर है तो आप ऐड अनदर ऑथर, उस हिसाब से तीन चार जो जितना ऑथर है आप यहाँ पे ऐड कर सकते हो। तो यहाँ पे नो फंडिंग को मैं सेलेक्ट कर रहा हूँ, जैसे कि मैं बोल रहा हूँ मैं ओपन एसेस पे नहीं जा रहा हूँ, फंडिंग यहाँ पे नहीं है सच रिक्वायरमेंट, अगर है तो आप वो कर सकते हो। कॉरस्पॉन्डिंग ऑथर का यहाँ पे आएगा, वो भी आपको सिलेक्ट करना होगा जो आपका ईमेल आईडी होगा। And if you are corresponding, मान लो आपने चार पांच ऑथर ऐड किया है, वहाँ पे सब डिस्प्ले होगा, जो कॉरस्पॉन्डिंग है उसको ड्रॉप डाउन पे सिलेक्ट करना होगा। तो ये हो गया। देन यहाँ पे ऑथर कंट्रीब्यूशन स्टेटमेंट एक रखना है, जैसे कि all the author have again you know equally contributed, कहीं कहीं पे लिखा जाता है, कहीं कहीं पे जैसे कि आपका नाम है, मेरा नाम जैसे कि आकाश भोई है तो ए डॉट बी और उसका हो गया प्राइमरी कंट्रीब्यूशन हो गया कि you know paper writing हो गया, राइटिंग ड्राफ्टिंग, देन आपका सॉफ्टवेयर हो गया, there are so many thing. तो यहाँ पे आप उस हिसाब से भी अरेंज कर सकते हो। आप क्या करो, अगर आपको ऑथर स्टेटमेंट कंट्रीब्यूशन का पता नहीं है, आप पब्लिश पेपर भी देख सकते हो, वहाँ से भी आइडिया आपको मिल जाएगा। और else I will discuss more about it. मैंने आई थिंक कोई वीडियो में भी बात किया था कि क्या रखना होता है, तो वो आप देख सकते हो। तो यहाँ पे मैं simply just to complete the step मैं यहाँ पे ये रख देता हूँ और नेक्स्ट करते हैं। तो ये हो गया ऑथर का। देन आप देखो डिक्लेरेशन पे आपको डिक्लेयर करना होगा, मतलब इंस्ट्रक्शन पढ़ के that I read and understood the publishing policy and submit this manuscript according in accordance with this policy करके आपको जाना है। एंड नो, यहाँ पे आपको देखो कंपीटिंग फाइनेंशियल और नॉन फाइनेंशियल इंटरेस्ट अगर कुछ है तो आपको डिक्लेयर करना होता है। So no, I declare the author have no competing interest. Basically आपको ये पे जाना होता है, but you have to look into your you know aspect कि कुछ है इंटरेस्ट और जहाँ पे होता है फिर उसको रिजॉल्व करके, और यू हैव टू डिक्लेयर। अगर हम येस करके जाते हैं तो आपको यहाँ पे स्पेसिफिक डिटेल सब देना होगा, तो हमारे केस पे नो है।
देन डुअल पब्लिकेशन तो नो है, मतलब ये पब्लिकेशन और कहीं पे आपने सबमिट नहीं किया, वो बेसिकली आप यहाँ पे डिक्लेयर कर रहे हो। येस करोगे तो फिर यहाँ पे आपको डालना होगा। तो जैसे कि कॉन्फ्रेंस पेपर कभी-कभी कोई एक्सटेंडेड वर्जन सबमिट करने के लिए जाते हैं, then you have to be careful. यहाँ पे आप डिटेल पे लिखो कि कितना पब्लिश हुआ है, वो पब्लिकेशन लिंक वगैरह डालो, and then you can seek you know their advice कि वो फर्दर रिव्यू के लिए जाएगा नहीं जाएगा। तो यहाँ पे फ्यू केसेस पे यू नो कंसिडर होता है extended version and they do check the similarity and up to you know certain extent they may allow. तो ऑथरशिप यहाँ पे कंफर्म करना है। देन आप यहाँ पे देखो does the manuscript contain any material from third party, तो नो करना है। अगर येस आप करोगे यहाँ पे अगेन आपको थर्ड पार्टी परमिशन वो सब एनक्लोज करना होगा, मतलब फिगर और यू नो रिव्यू पेपर वगैरह पे कभी कभी फिगर और टेबल के कोई कोई लाते हैं रखते हैं, तो that you have to get permission और you have to obtain permission from those publisher. तो ये नो करके मैं आगे जाऊंगा, मुझे सबमिट नहीं करना है क्योंकि this is just a demo paper. आप देखो यहाँ पे ये फाइनल आ गया। आपको यहाँ पे मैं जस्ट दिखाने के लिए कि यहाँ पे पेपर अपलोड हो गया। Then final check, this is the final review that you are doing. जो एडिटोरियल मैनेजर पे क्या होता था, वहाँ पे आपको एक पीडीएफ, यू नो बिल्ड पीडीएफ करके आता था, प्रूफ दैट पीडीएफ, और वो रीड करने के बाद ही और उसको पढ़ने के बाद ही आप अप्रूव सबमिशन करते थे। बट यहाँ पे क्या है, ये सब चेक आप यहाँ पे करोगे, आपका title, then abstract, then cover letter, corresponding author कौन है, डिक्लेरेशन जो जो हमने किया यहाँ पे, then if you want to share your work as a preprint, वो करना है नहीं करना है, ये ऑप्शनल है। एंड, uh, अगर आपको करना है तो यहाँ पे आप जा सकते हो रिसर्च स्क्वायर जो मैं बता रहा था कि as a preprint during submission you want to keep a file as preprint, तो यहाँ पे ऑप्शन है रिसर्च स्क्वायर पे आप कर सकते हो, दैट इज ऑप्शनल। एंड आपको यहाँ पे बताना है in, uh, review is an optional service and it is not required for your manuscript to be considered for the journal publication. And आप यहाँ पे देखो no we do not want to post our work as preprint at this time, तो मैं नो पे जा सकता हूँ। अगर येस करूँ तो वो फिर प्रीप्रिंट पे चला जाएगा। एंड सबमिट मैनुस्क्रिप्ट, ये लास्ट स्टेप है। अगर मैं यहाँ पे करता हूँ तो यहाँ पे आपको आ जाएगा एक, अ, मेल, आपको ईमेल आईडी पे भी आ जाएगा कि your manuscript has been submitted, और इनिशियल सबमिशन का आएगा, ड्राफ्ट सबमिशन का, और कुछ टाइम के बाद आपका सबमिशन कंफर्मेशन आएगा एंड एक पेपर आईडी भी जनरेट हो जाएगा। तो these are the step. And यहाँ पे जो हम मैंने रखा था कि रिव्यू डिटेल यहाँ पे नहीं मांगा, शायद कोई और यू नो जर्नल पे मांगे, You know आपको यहाँ जो टैब दिखाई दे रहा है और एक टैब हो यहाँ पे रिव्यूअर का वो होता है, तो that why you have to be ready with the reviewer name also, क्योंकि आप बैठे हो सबमिट करने के लिए, सब फाइल आपके पास रेडी होना है। So this is how you should be you know submitting to any journal. तो वो जर्नल में थोड़ा बहुत इधर उधर ट्विस्ट होता है, बट हम क्योंकि रिक्वेस्ट है टू कवर, और मैं भी सोच रहा था कि डिफरेंट जर्नल जो मेनली यू नो ज़्यादा सबमिशन होता है, जैसे कि Springer, Elsevier, Wiley, I triple E हो गया, उस सब जर्नल को हम धीरे धीरे कवर करेंगे, सबमिशन स्टेप वगैरह, and other you know publication ethics related and other you know support और AI tool related. Please do explore our playlist and thank you for watching this video. आप कमेंट कीजिए, आप लोगों का कमेंट आ रहा है, बहुत अच्छा लग रहा है, and I am also getting to know कि किस टॉपिक पे आपको ज़्यादा इंटरेस्ट है, कहाँ पे आपको दिक्कत हो रहा है। So it is helping me to make videos on that, and thank you again for watching this video. Please hit the like icon before leaving. Thank you.